हेलो एवरीवन, इस वीडियो में Bihar STET court case से संबंधित अपडेट। आज केसेस की सुनवाई का तारीख है, तो जानेंगे क्या आज सुनवाई संभव है, तो इस पूरे मामले पर बात करेंगे। पर उससे पहले आज किया जाए जो है कैप्शन कॉन्टेस्ट। आपने बहुत सारे मीडिया हाउसेज में देखा होगा कि वो लोग एक पिक्चर डाल करके एक कैप्शन कॉन्टेस्ट चला देते हैं, कमेंट में आपको लिखना होता है। तो आज इस कोर्ट केस के बारे में ही कमेंट में आप लोग लिखिए, अपने आप को जज कंसीडर कीजिए। और ये जो सिलेबस वाला केस है, मैथ वाले केस की बात नहीं कर रहा हूँ, सिलेबस वाले केस की जाओ, क्योंकि वो बिल्कुल इलॉजिकल केस है। STET कोई एकेडमिक एग्जामिनेशन नहीं है। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम इसी तरह से बिना सिलेबस जारी किए हुए बस हिंट करते हुए होते हैं। बोर्ड ने ऑलरेडी प्रेस रिलीज निकाला था कि ग्रेजुएशन लेवल का सवाल होगा, तो इसलिए जो सिलेबस वाला केस है वो डेफिनेटली खारिज होगा। बहुत सारे के, केसेस में देखा गया है कि पेटिशनर पर उल्टा पेनल्टी लग जाता है, पेटिशनर को उल्टा सजा हो जाती है, क्योंकि वो सही रीजनिंग नहीं दे पाता है अपने केस के बारे में। अदालत कहती है कि हमारा समय बर्बाद हुआ, हम तुम पर पेनल्टी लगाते हैं। तो जो सिलेबस वाला केस है वो बिल्कुल इलॉजिकल है। ज़रूरत है कि वकील जो है वो अच्छी तरह से इस पूरे मामले को कन्वे करे जज तक, क्योंकि जज को हर एक चीज़ की इंफॉर्मेशन नहीं है। जज को वही बातें पता लगती हैं जो मौके पर वकील कन्वे कर देता है। तो आप अगर जज होते तो क्या करते इस पूरे मामले में? सिलेबस वाले केस की बात कर रहा हूं सिर्फ, क्योंकि वो बिल्कुल इलॉजिकल है। क्या पेनल्टी लगाते, नहीं लगाते, पेनल्टी लगाते तो उसमें क्या सज़ा रहती पेटिशनर के लिए, क्योंकि मतलब ही नहीं बनता है सिलेबस का केस करने का। जब बोर्ड ने ऑलरेडी प्रेस रिलीज जारी करके कह दिया कि स्नातक स्तरीय प्रश्न होंगे, तो फिर सिर्फ सिवाय डिले के और कुछ नहीं हो। जहां तक मैथ वाले केस की बात है तो उसका थोड़ा लॉजिक बनता है, उसका वेरिएशन था, जो लेवल ऑफ क्वेश्चन था, डिफिकल्टी था, उसमें वेरिएशन था, उसमें बदलाव था, तो उसको लेकर के आप कह सकते हैं कि वो लॉजिकल है। अब वो कितना लॉजिकल है कोर्ट उसको कैसे समझेगा वो अलग मामला है, लेकिन सिलेबस वाले का तो कोई लॉजिक नहीं बनता है। तो आप अपने आप को थोड़ी देर के लिए जज कंसीडर करें। मान लें कि आप इस मामले को सुन रहे हैं, इस केस को सुनवाई हो रही है आपके सामने, तो आप क्या करेंगे? इस बात को आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। खैर, अब चलते हैं अपने जो हाई कोर्ट की वेबसाइट है और वहाँ पर चल के देखते हैं कि दोनों जजों के जो, जो बेंच है वहाँ पर केस कितने नंबर पर लिस्टेड है, क्योंकि दोनों केसेस का निपटारा बहुत ज़रूरी है, तभी कुछ मामला आगे की तरफ बढ़ेगा। केसेस और भी हैं, और भी केसेस ने एक जो ब्लाइंड फेडरेशन वाला केस है, अभी हाल में सरकार ने उसका हवाला देकर के जो पूरा प्रोसेस था उसको उसके ऊपर स्टे लगाया है। हालांकि उस पर स्टे लगाने का कोई मामला ही नहीं था। सरकार चाहती तो एक दिन में उनका जो रिजर्वेशन बनता है उनको दे करके और मामला सेम डे सिग्नेचर करवा करके कंसर्न्ड ऑफिसर से मामला डन हो सकता था। लेकिन एनी how अभी के लिए वो ब्लाइंड फेडरेशन वाला केस भी इस मामले में जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। लेकिन अभी जो दो रेगुलर केस है, एक मैथ वाला एक सिलेबस वाला, उन दोनों की आज सुनवाई की तारीख है, तो देखते हैं कि कितने नंबर पर लिस्टेड है। सबसे पहले ये बेंच एहसानुद्दीन अमानुल्लाह वाली बेंच है और इसमें देखते हैं कितने नंबर पर केस लिस्ट है।
सबसे लेफ्ट साइड में देखिए नंबर वन पर आपको दिख रहा होगा केस। इसमें स्क्रॉल करते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि अपना जो STET का कंसर्न केस है वो कितने नंबर पे है। देखिए बत्तीस नंबर पर पचासी बीस केस लिस्टेड है और इसकी सुनवाई का जो टाइम दिया गया है वो देखिए सबसे राइट साइड पर साढ़े दस बजे सुबह का, मतलब जिस वक्त ये वीडियो अपलोड होगा तकरीबन उसी वक्त का टाइम है। अभी बत्तीस नंबर पर ये केस लिस्टेड है। अभी केस की सुनवाई होगी नहीं होगी शाम तक ही कि दोपहर बाद ही क्लियर होगा, क्योंकि केस की लिस्टिंग थोड़ी नीचे हो गई है। अभी इस मामले में सुनवाई होती है नहीं होती है इस पर नज़र बना के रखेंगे और कोई भी अपडेट निकल के आती है तो आपको अपडेट करेंगे। पर पचासी बीस केस नंबर बत्तीस नंबर पर लिस्टेड है जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच में। अभी हम लोग दूसरे केस की तरफ चलते हैं और वहां पर देखते हैं कि वहां पर केस की लिस्टिंग कितने नंबर पर है। तो ये था सिलेबस वाला केस। अभी हम लोग दूसरे केस पर चलते हैं। ये आपने देख लिया डॉक्टर अनिल कुमार उपाध्याय, इनकी बेंच में भी मैथ वाला केस है। स्क्रॉल कर रहे हैं लेफ्ट साइड पर, देखिए बिरासी अठहत्तर आ गया, छः नंबर पर ये केस लिस्टेड है। हालांकि इसमें एक अजीब बात है कि जो चार नंबर का तीन केस है, लेफ्ट साइड पे देखिए अपने स्क्रीन पर, और तीन नंबर पे देखिए कितने सारे केसेस हैं, चार केस है जो जिसको तीन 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 दिया हुआ है। अभी कोर्ट वाले कैसे मैनेज करते हैं वहाँ पर ये पता नहीं, पर अगर एक तरह से देखा जाए तो ये छः नंबर पर है, पर अगर आप दूसरी तरीके से देखेंगे तो ये थोड़ा सा पीछे की ओर जाता हुआ दिख रहा है ये भी। खैर एनी how इस पर भी नज़र बना रखेंगे रखेंगे। इसका जो टाइमिंग है वो देखिए पहले, बिरासी अठहत्तर का भी जो टाइमिंग है वो साढ़े दस बजे का ही है। बिरासी अठहत्तर का भी टाइमिंग साढ़े दस बजे का ही है। तो इसमें हम दोनों केसेस के मामले में ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आज दोपहर बाद तक कोई खबर निकल के आनी चाहिए। आती है नहीं आती है ये हाई कोर्ट की वेबसाइट पर भी आ जाएगा शाम तक, उससे आप ज़्यादा अच्छी तरह से वेरीफाई कर सकते हैं। अगर आप पिटिशनर से कांटेक्ट में हैं तो उनसे भी आप इस खबर की अपडेट ले सकते हैं। बाकी कहीं से खबर की अपडेट आई तो आप लोगों को अपडेट करेंगे। लेकिन अभी के लिए यही है कि एक केस जो कि मैथ वाला केस है वो छः नंबर पर लिस्टेड है और एक दूसरा केस जो कि सिलेबस वाला केस है एहसानुद्दीन अमानुल्लाह वाली बेंच में, वो बत्तीस नंबर पर लिस्टेड है, थोड़ा नीचे हो गया है। अभी देखिए उस केस का निपटारा होता है नहीं होता है। हालांकि पहले इस तरह की बातें हुई थी, वो केसेस टॉप फाइव में रहेगा, वो केस का एकदम अठारह को बिल्कुल फाइनल होने जा रहा है, पर अभी बत्तीस नंबर पर चला गया। अभी देखते हैं आज क्या हो पाता है। थोड़ा देर पहले मैंने कैप्शन कॉन्टेस्ट के बारे में बात किया।
पर्टिकुलरली सिलेबस वाले केस में कि उस मामले में अगर आप जज होते, आप फैसला दे रहे होते तो क्या करते, तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिए ज़रूर। तो अभी के लिए बस इतना ही अपडेट था। आगे इस मामले पर दिन भर नज़र बना के रखेंगे। अगर किसी भी केस के मामले में कोई खबर निकल के आती है, पुख्ता खबर निकल के आती है, तो कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी अपडेट किया जाए। अब मामला बोर्ड और शिक्षा विभाग से निकल चुका है, अब जो होगा यहाँ कोर्ट से ही होगा और पता नहीं कब तक इस तरह से कोर्ट से होता रहेगा होता रहेगा मालूम नहीं, पर अभी सिवाय इंतज़ार करने के और सिवाय कोर्ट की तरफ देखने के और कोई दूसरा ऑप्शन दिखता भी नहीं है। तो अभी के लिए इतना ही, दिन भर नज़र बना के रखेंगे। Thank you.